Hello everyone, so this is Yogesh Tyagi, faculty of mechanical engineering from Adda247. I hope सब लोग मस्त, सब लोग बेहतरीन। और आज का जो वीडियो है ना, वो बेसिकली मतलब उन बच्चों के लिए है जो अभी सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है और जो gate 2024 के बारे में सोच रहे हैं। आप पीछे देख सकते हैं मैंने लिख दिया है कि don't prepare for GATE 2024 if you think so. क्यों मैंने ऐसा लिखा? क्योंकि मेरे पास बहुत सारे बच्चों के कॉल आते हैं, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर gate में कितना पढ़ना पड़ेगा, gate में कितने नंबर चाहिए होते हैं, gate में सर क्या-क्या करना पड़ेगा। तो ना अगर आपके दिमाग में ऐसा कुछ आ रहा है कि सर पाँच छः घंटे लगातार डेली पढ़ना पड़ेगा तो मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, मैं सर छः घंटे नहीं पढ़ पाऊँगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अच्छी बुक्स नहीं पढ़ सकते हैं, आपको लगता है कि नहीं सर मैं बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं कर सकता हूँ, अगर आप इसके लिए तैयार नहीं है कि अभी कभी आपकी शाम को क्लास लग रही, कभी आपकी हो सकता है कि रात में दस बजे तक क्लास लगे और हो सकता है कि सुबह सुबह दस बजे के बाद सुबह सात बजे फिर से क्लास लग जाए, अगर आप इस सब के लिए रेडी नहीं, अगर वो आपके अंदर जज्बा नहीं है ना कि मैं जान लगा दूंगा, मैं झोंक दूंगा अपने आप को, तो आपको तैयार करने की नीड नहीं है। आपको gate तैयार कब करना है? आपको gate तब, gate की preparation तब करनी है जब आपको वाकई में लगता है कि आप पीएसयू में जाना चाहते हैं। आपको लगता है कि नहीं सर मैं आईएससी बेंगलोर से एमटेक करना चाहता हूं, आपको लगता है मैं आईआईटी दिल्ली में जाना चाहता हूं, आपको लगता है ना मेरा ये सपना है, तो आपके लिए ये gate 2024, 25, 26 व्हाटएवर जो भी है वो आपके लिए। अगर, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं नहीं मुझे आराम भी करना है, मुझे एंजॉय भी करना है, मुझे सब कुछ करना है, मैं किसी के लिए मना नहीं कर रहा, लेकिन इन सब के साथ साथ मैं वो छह घंटे आठ घंटे की पढ़ाई अगर नहीं कर सकता तो आपको gate की तैयारी करने की नीड नहीं है, क्योंकि ये यार मेहनत तो मांगता है। GATE is a journey, ये एक जर्नी है और इस जर्नी को करने में बहुत टाइम लगता है, बहुत एफर्ट्स लगते हैं। कभी ऐसा नहीं होता कि बहुत आसानी से gate हो जाता है, सर मैं जाऊंगा और बस मैं कोचिंग ज्वाइन कर लिया तो मेरी तैयारी हो गई, नहीं वैसा नहीं। कोचिंग, कोचिंग आपको क्या करेगी? कोचिंग आपको डायरेक्शन दे सकती है, कोचिंग आपको बता सकती है कि आपको ये करना है, ये टेस्ट सीरीज लगाना है, ये मटेरियल लगाना है, ये आपको पढ़ना है, और ज़्यादा से ज़्यादा टीचर आपको पढ़ा देंगे। लेकिन अल्टीमेटली पढ़ना तो आपको ही है ना, करना तो आपको ही है ना। तो आप पॉइंट ये आता है कि सर अगर मैं करूं कि ना करूं, बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ जाएगा अरे सर अब आप ऐसी बात कर रहे हो, मतलब मुझे तैयारी नहीं करनी चाहिए। मैंने कहा नहीं, तैयारी आपको करनी चाहिए, लेकिन ज़बरदस्ती तैयारी नहीं करनी चाहिए। किसने बोला कि तैयारी नहीं? तैयारी करनी है लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करनी। आप सोचो ना कि अगर आपको लगता है कि आपका सपना है कि सर मैं तो ओएनजीसी में जाना चाहता हूँ, मेरा एक सपना है सर कि मैं ना ओएनजीसी में जाना चाहता हूँ। तो मैंने बोला कि ठीक है, आप ओएनजीसी में तो जाना चाहते हैं, लेकिन ओएनजीसी कितनी सीट्स निकालती है? आपने बोला सर अप्रोक्सीमेटली 400। आपने बोला सर मैं आईओसीएल में जाना चाहता हूं, आईओसीएल कितनी सीट निकालती है? मैंने बोला चलो मान लेते हैं 250, एच और किसी पीएसयू में जाना चलो मान लेते हैं 100। इसमें से अगर आप सोच रहे हैं कि पूरे इंडिया के जितने बच्चे हैं, जिसमें मैकेनिकल भी है, सिविल भी है, इलेक्ट्रिकल भी है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी है, सारी ब्रांचेस हैं, और सारी ब्रांचेस मिला के अगर आपको 400 लोगों में आना है, आपको ऑफिसर बनना है, आपके दिमाग में है कि आप ऑफिसर बनना चाहते हैं, तो यार वो ऑफिसर बनने के लिए आपको वो बाकी लोगों से ज्यादा मेहनत तो करनी पड़ेगी ना, उन 400 लोगों में तो आना पड़ेगा। और अगर आप उन 400 लोगों में आने के लिए मेहनत नहीं कर रहे हैं तो सीधी सी बात है, जो मेहनत करेगा वो जाएगा, जो मेहनत करेगा वो जाएगा। ठीक है, तो जितने लोग अभी 2022, अब आ गया 2023, तो 2023 2024 आगे की फ्यूचर की लाइफ अगर आपको लगता है कि मैं उसको गोल्डन बनाना चाहता हूं, गोल्डन की बात कर रहा हूं, अगर आपको लाइफ अपनी गोल्डन बनानी है तो लाइफ को गोल्डन बनाने के लिए आपको उस लेवल की मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। जैसे बोलते हैं ना कि मीडियम फैमिली का उन लोगों को कोई न्यू ईयर नहीं होता। क्यों न्यू ईयर नहीं होता है? क्योंकि मतलब कहीं ना कहीं से तो कुछ ना कुछ उनकी मजबूरियां रही होंगी, कुछ उन्होंने खुद किया होगा। ऐसे ही जैसे हम होते हैं, अभी नहीं पढ़ते हैं, बाद में हम बोलते हैं कि नहीं हमारे लिए न्यू ईयर नहीं है, हम तो बस नेक्स्ट ईयर नेक्स्ट डे जाएंगे, फिर से कुछ ना कुछ करेंगे जाके। यस ऑब्वियसली, क्योंकि हमने कुछ ना कुछ गलतियां की होंगी या मेरे पास उतना बैक एंड सपोर्ट नहीं होगा। तो अगर आपके पास सपोर्ट भी है, अगर आप गलती भी नहीं कर रहे हैं, उसके बाद नहीं मिल रहा है, तब आप कहीं पे किस्मत को कोसते हैं कि सर किस्मत। तो चलो ठीक है, ये तो एक डिफरेंट मतलब अलग लेवल की फिलोसफी है जिसपे हम ज़बरदस्ती बात कर रहे हैं। पॉइंट ये है कि अगर आपको gate की तैयारी करनी है, अगर आपको ऑफिसर बनना है, आपको इन सीट्स में आना है, तो बच्चे आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और मेहनत करने मतलब इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, कोई भी रास्ता नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं है, केवल एक ही है कि आप मेहनत करना शुरू करो। और अगर आप अब से तैयारी करना शुरू करोगे तो शायद इससे अच्छा आपके पास कोई चांस नहीं है, क्योंकि आपको पूरा टाइम चाहिए होगा, one one and half year जो भी है। तो अगर आपको लगता है कि आप तैयारी करना चाहते हो तो आप तैयारी करो। आपको मेरे साइड से कोई भी हेल्प की नीड है तो yes I will give you the help. आपको लगता है कि आप सेल्फ तैयारी करना चाहते हो तो सेल्फ करो। आपको लगता है कि आप पेड में जाना चाहते हो आप पेड में करो, लेकिन आप तैयारी करो। Adda247 हमेशा जब भी बात होती है तो हमारे यहाँ अफोर्डेबल एजुकेशन की बात होती है कि हर बच्चा पढ़ लेना चाहिए।
और अगर आपको लगता है कि आपका आपका दिमाग है कि नहीं सर मुझे पढ़ना है, तो आप पढ़ सकते हो। अभी जस्ट मैं अभी ओपन भी कर रहा था तो आप यहाँ से देखेंगे तो जो लोग भी चौबीस की preparation करना चाह रहे हैं आप यहाँ से देख सकते हैं। आपके लिए यहाँ पे अगर आप अभी जैसे लेते हैं तो आपको हम चौबीस में पच्चीस की preparation दे रहे हैं। चौबीस में आप पच्चीस की भी preparation कर सकते हैं। इसमें आपको क्या है, आपको जो भी ट्वेल्व एटीन मंथ्स का कोर्स मिल रहा है, इस एटीन मंथ्स के कोर्स में आपको नाइन मंथ्स का कोर्स जो है वो फ्री मिल रहा है। अब नाइन मंथ्स का अगर कोर्स फ्री मिल रहा है तो ऑलमोस्ट आपका दिसंबर में फिनिश होगा जाके दो हज़ार चौबीस में, जनवरी में आपका पेपर होता है। तो ट्वेंटी सेवन मंथ्स का जो कोर्स है वो आपको मिल रहा है यहाँ से। जब आप स्टार्ट करेंगे, मान लो दो हज़ार चौबीस में बहुत अच्छा नहीं कर पाए, उसके बाद बहुत सारे पीएसयूज आने हैं, बहुत सारे एग्जाम्स आने हैं और उसके बाद अगला gate आना है, तो आप उसमें कर लो। मान लो कि मैं बात कर रहा हूँ और ये अफोर्डेबल एजुकेशन की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ऑलमोस्ट ये जो कोर्स है वो फाइव फोर नाइन नाइन के आसपास है। तो आप अगर चाहें तो आप कर सकते हैं। बीस मेरे ख्याल से दो सौ रुपये मंथ के आसपास पड़ेगा आपका ये सारी की सारी चीज़ें, है ना। दो सौ रुपये महीने मेरे, जब मैं पढ़ता था मैं पढ़ता था तो मैं फिजिक्स के ट्यूशन का देता था। तो शायद अगर अब भी नहीं कर पा रहे हैं तो कहीं ना कहीं से ये है कि सर हम करना नहीं देते। तो those who want, जिनको लगता है वो, हाँ, इसको करने के लिए आपको ये कोड लगाना पड़ेगा, that code is what Y four nine seven, ठीक है। तो those who wants, जिनको सीरियसली preparation करनी है, मैं आपको बता दूं आपको करना क्या है। यहाँ से जस्ट adda247 गूगल पे टाइप करना है, adda247 यहाँ से गूगल पे टाइप करना है और गूगल पे टाइप करने के बाद आपको ये मिलेगा कुछ इस टाइप से। यहाँ से आप जैसे ही जाएंगे तो आपको यहाँ से जस्ट इस पर क्लिक करना है, gate एंड इंजीनियरिंग पे आना है और gate एंड इंजीनियरिंग के बाद अपने यहाँ से जो भी कोर्सेज हैं ये gate और ESE वाले पे इस पर क्लिक करना है। ये सारे के सारे अपने जो कोर्सेज हैं वो क्लिक यहाँ से ओपन हो जाएंगे। और ज़्यादा कोर्सेज को देखना है तो आप यहाँ से व्यू ऑल कर दीजिएगा। व्यू ऑल में आपके सारे के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे। Weekend batch, regular batch, Gurukul batch, जो भी आपको यहाँ से लगता है, आप लोग को लगता है कि मैं इसमें ज्वाइन करना चाहता हूँ, किसी भी बैच में ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप गुरुकुल और वीकेंड बैच ज्वाइन करते हैं तो इस टाइम पे आपको इसमें जो, जो वैलिडिटी मिल रही वो कितनी मिल रही, ट्वेंटी सेवन मंथ्स की। मेरे ख्याल से ये बेस्ट है आपके लिए। अगर आप यहाँ से जस्ट देखेंगे तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ से ऑब्वियसली मतलब ये हो नहीं रहा, मैं दूसरे पे लेके जाता हूँ आपको। मैं यहाँ से ना आपको किसी दूसरे पे लेके जा रहा हूँ, एक मिनट। ये यहाँ से अगेन बता देता हूँ, gate एंड इंजीनियरिंग और gate एंड ESE, ठीक है। ये आपके पास यहाँ से क्लास रही। ये देखिए आपने यहाँ से वीकेंड बैच पे क्लिक कर लिया और जैसे वीकेंड बैच पे क्लिक करेंगे तो ये यहीं पे आपके सामने आ जाएगा जस्ट बाय नाउ का ऑप्शन। जैसे आप बाय नाउ के आएंगे तो यहाँ से आपके पास यहाँ से आप जस्ट क्लियर करेंगे कि कुछ नहीं सर मुझे यहाँ से कोड लगाना है वाई फोर नाइन सेवन, और जैसे ही कोड लगाऊंगा वैसे यहाँ पे जो कॉस्ट आ जाएगी फाइव फाइव वन एट। सत्ताईस महीने का कोर्स है, फाइव फाइव वन एट में, ठीक है। और मेरे ख्याल से शायद इससे बेस्ट चांस आपको मिलेगा नहीं। तो दोज हु वांट्स, जिनको लगता है, ऐप भी डाउनलोड करोगे तो आपका ये फाइव फोर नाइन नाइन के आसपास पड़ेगा, ठीक है। तो दोज हु वांट, वो जितना जल्दी हो सके इसको परचेज करें। और पाँच जनवरी से बैच स्टार्ट हो रहा है, तो पाँच जनवरी से अपनी जो जर्नी है उसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मेरा बस कंसर्न आपसे इतना है कि आप ना यार यहाँ पे जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, ये जो चीज़ है वो तो ठीक है, चलता रहता है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है कि आप ना अगर ऐसा सोच रहे हैं कि सर मैं मेहनत नहीं कर पाऊंगा, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि सर मैं मैनेज नहीं कर पाऊंगा, आपको ऐसा लगता है कि कोचिंग करने से ही मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप तैयारी मत करना। अगर आपको लगता है कि मैं जान लगा दूंगा, तो आपके लिए gate 2024 बना है, ठीक है। तो चलिए ठीक है, अभी हम लोग यहीं से लीव करते हैं। एंड द कोड मैंने आपको बता ही दिया है, code is what Y four nine seven, you can apply this code, ठीक है। चलो बाकी हम लोग मिलते रहेंगे, कोई भी हेल्प की नीड है तो you can just comment. Okay, thank you, bye bye, take care.